हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। तो आज हम बात करेंगे hammer Mill के बारे में। जैसा कि आप जानते हैं, hammer Mill हमारा किस लिए यूज़ होता है, size reduction के लिए यूज़ करते हैं हम hammer Mill. और साथ ही साथ हम बॉल, Ball Mill की भी बात करेंगे तो Ball Mill भी हम size reduction के लिए ही यूज़ करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं hammer Mill. तो आपको नाम से ही पता चल रहा होगा कि hammer, जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है, hammer मीन्स क्या होता है, hammer मीन्स एक होता है हथौड़ा, ठीक है। तो इसमें एक हथौड़े के आकार के रॉड शेप लगे रहते हैं, जिससे क्या होता है, हमारा पार्टिकल जो भी हमारा रिडक्शन करना होता है, रिड्यूस करना होता है, वो टकराता है और, अ, टूट जाता है। तो चलिए हम आगे बात करते हैं, इसका प्रिंसिपल क्या होता है, कंस्ट्रक्शन एंड वर्किंग के बारे में बात करेंगे और साथ ही साथ मैं डायग्राम, अ, को दिखाऊंगा आपको और उस फिर हम डिटेल में बात करेंगे। तो प्रिंसिपल क्या है, hammer Mill किस सिद्धांत पे, प्रिंसिपल का मतलब होता है सिद्धांत। तो प्रिंसिपल किस प्रिंसिपल पे काम करता है हमारा hammer Mill, तो it operates on the principle of impact. सबसे चीज़ आपको याद में रखना है किस पे, ये इम्पैक्ट पे काम करता है। Between rapidly moving hammers mounted on rotor and the stationary powder material. तो सबसे पहली चीज़ आपको क्या याद रखना है कि ये इम्पैक्ट पे काम करता है। इम्पैक्ट मीन्स होता है कोई भी चीज़ है, फॉर एग्जांपल ये हमारा पेन है, मैं ये पेन इस पेपर पे मार रहा हूँ तो इसका मतलब है इम्पैक्ट लग रहा है, जो भी इस पे चोट लग रही है वो इम्पैक्ट लग रहा है। तो ऐसे ही जो हैमर्स होते हैं वो जब मूव करते हैं, जैसा कि मैं आपको डायग्राम में दिखाऊंगा अभी, ये देखिए, ये जो आपका डायग्राम है, इस डायग्राम में जब ये हैमर्स ये लगे हुए हैं, जब ये हैमर्स मूव करते हैं तो ये पार्टिकल से टकराते हैं और ये इम्पैक्ट पड़ता है। जब ये, ये, ये वाला इससे टकराएगा तो इम्पैक्ट डालेगा, ठीक है। Between rapidly moving hammers mounted on rotor, ठीक है, जो किससे अटैच होते हैं, रोटार से अटैच होते हैं, and the stationary powder material. Clear है। तो ये सबसे पहले आपको क्या याद रखना है, सिर्फ और सिर्फ इतना याद रखना है कि इम्पैक्ट, इसका जो प्रिंसिपल क्या है वो इम्पैक्ट है, ये इम्पैक्ट पे काम करता है। क्लियर। चलिए अब हम कंस्ट्रक्शन की बात करते हैं और साथ ही साथ में हम वर्किंग देखेंगे कि ये कैसे काम करता है। कंस्ट्रक्शन का मतलब ये होता है कि ये बना कैसे होता है और वर्किंग का मतलब होता है ये काम कैसे करता है। तो दोनों चीज़ें हम साथ में देखते हैं। सबसे पहला पॉइंट है, a hammer mill is essential, essentially a steel drum containing a vertical और हॉरिजॉन्टल। मतलब या तो लंबा भी हो सकता है या चौड़ा हो सकता है, वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल दोनों तरीके का हो सकता है। जैसे कि आप इस डायग्राम में देख रहे हैं, जो hammer Mill है हमारा, ये कैसे बना होता है, ये स्टील का बना हुआ होता है। या तो ये वर्टिकल भी हो सकता है और हॉरिजॉन्टल भी हो सकता है। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट हम देखते हैं।
Vertical horizontal rotating shaft और drum on which hammers are mounted. और इसमें क्या रहता है, एक हमारा रोटेटिंग शाफ्ट लगी रहती है, ये बीच में आपको दिख रहा है, ये रोटेटिंग शाफ्ट है, जिसके थ्रू क्या क्या होता है, जो हैमर्स अटैच रहते हैं और ये मूव करते हैं। जब रोटेटिंग शाफ्ट मूव करेगी तो ये हैमर्स भी हमारे मूव करेंगे। क्लियर है, रोटेट करेंगे। चलिए next point, the hammers swings on the end of fix to the central rotor. जो हमारा सेंट्रल रोटार है ये इस जब ये घूमेगा तो हमारे ये हैमर्स भी रोटेट करते हैं। क्लियर है, मैं आशा करता हूँ आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। अगर कोई भी प्रॉब्लम्स है तो आप कमेंट करके आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपको रिस्पॉन्स करूँगा। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, the rotor is rotates at a high speed inside the drum. Clear है, क्या है, ये जो हैमर्स होते हैं, ये ये जो ड्रम होता है, ये चारों तरफ जो आपको सर्कल दिख रहा है ये ड्रम है, ठीक है। किसका ड्रम है ये, hammer Mill का, ठीक है। जो हैमर्स इसके अंदर फिट रहते हैं ये हाई स्पीड पे मूव करते हैं। अगर ये हल्के मूव करेंगे तो हमारा size reduction होगा ही नहीं। क्लियर है ना। तो ये तेज़ी से मूव करते हैं, जिससे क्या होता है, ये पार्टिकल इम्पैक्ट डालते हैं, इनका जो hammer होता है ये पार्टिकल पे इम्पैक्ट डालता है और size reduction होना स्टार्ट हो जाता है। तो ये क्या क्या करते हैं, ये तेज़ी से मूव करते हैं। हमारे हैमर्स क्या होते हैं, बहुत तेज़ी से मूव मूव करते हैं। क्लियर है। Inside the drum while material is feed into a feed hopper. Clear है। फीड हॉपर किसे कहते हैं, जिससे मटेरियल हमारा भरा जाता है, जिसमें हमारा मटेरियल भरा जाता है। जैसे ये फीड दिख रहा है आपको लिखा हुआ, ये फीड हॉपर के थ्रू हम अपना मटेरियल यहाँ से भरेंगे और ये मटेरियल यहाँ से होते हुए होते हुए ये यहाँ पे जाएगा। ये हमारा ऐसे रोटेट करेगा, ये हैमर्स रोटेट करेंगे, हमारा मटेरियल इससे hammer से टकराता हुआ ऐसे ऐसे जाएगा, ठीक है। और जैसे जैसे हमारा यहाँ सीव लगी रहती, जैसे जैसे हमारा मटेरियल size reduction होता रहेगा, वैसे वैसे हम नीचे कलेक्ट करते रहेंगे। क्लियर है। चलिए हम अब आगे बात करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, the material is put into the hopper which is connected with the drum. ठीक है, देखिए हम क्या करते हैं, ये हॉपर में मटेरियल हम अपना भर देते हैं और ये किससे कनेक्ट रहता है, हमारा मिल से कनेक्ट रहता है। जैसे हॉपर ये देखो, ठीक है, वो किससे कनेक्ट है, ये मिल से कनेक्ट है। Clear. Next point, the material is powdered to the desired size due to fast rotation of hammers and is collected under the screen. जो हमारा मटेरियल होता है, ठीक है, वो क्यों टूटता है, जब हम मैंने कि आपको भी बताया, जब ये तेज़ी से hammer रोटेट करते हैं तो हमारा जो Size Reduction होता है। और Size Reduction होने के बाद जो हम, हम कहाँ से कलेक्ट कर लेते हैं, थ्रू टू स्क्रीन। यहाँ पे एक स्क्रीन लगी रहती है, उस स्क्रीन के थ्रू हम यहाँ पे कलेक्ट कर लेते हैं कलेक्टर में अपना, ठीक है। कोई बीकर रख, रख लेते हैं या कोई बाउल रख लेते हैं तो उसमें हम कलेक्ट कर लेते हैं। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट हम देखते हैं आगे। This is mainly operates at 1000 to, uh, मतलब 1000 से 2500 आरपीएम पे ये रोटेट करता है, ठीक है। For the reduction of the large size particles, जो हमारे लार्ज साइज पार्टिकल्स होते हैं उनको तोड़ने के लिए ये 1000 से 2500 आरपीएम, आरपीएम का मतलब होता है राउंड पर मिनट, एक मिनट में ये 1000 से लेके 2500 बार रोटेट कर सकता है, ठीक है। जिससे क्या होता है, हमारा जो बड़े साइज के पार्टिकल्स होते हैं वो छोटे साइज में कन्वर्ट हो जाते हैं। और ऐसा नहीं है कि ये 2500 आरपीएम पे ही घूम सकता है, ये और ज़्यादा भी हाई, हाई आरपीएम पे घूम सकता है, ठीक है। जिसमें लिखा हुआ हाई स्पीड यूजेस 10,000 आरपीएम स्पीड्स, ये लगभग 10,000 आरपीएम तक ये यूज़ कर सकते हैं हम इसे। जितना ज़्यादा हम तेज़ घुमाएँगे उतना हमारा Size Reduction ज़्यादा होगा, ठीक है। चलिए अब हम यूजेस की बात करेंगे। हमारे कुछ यूजेस हैं। तो सबसे पहला हमारा यूजेस है कि brittle material is best fractured by impact from the blunt hammers, ठीक है। दूसरा है fibrous material is best reduce cutting edges. Clear है। चलो अब एडवांटेजेस हम देखते हैं कि हमारे hammer Mill के एडवांटेजेस क्या हैं। तो सबसे पहला जो एडवांटेज है हमारा hammer Mill का वो क्या है, it is rapid action and is capable of grinding many different types of material. ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ एक तरीके का ही मटेरियल इसमें ग्राइंड कर सकते हैं, ग्राइंड का मतलब, अ, Size Reduction कर सकते हैं। ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के जो मटेरियल्स होते हैं उनको भी आप ग्राइंड कर सकते हो, उनका Size Reduction कर सकते हो। क्लियर है। Next point, they are easy to install and operate. कहने का मतलब ये है ये आप आसानी से लगा सकते हो और आसानी से ऑपरेट कर सकते हो। ऑपरेट मीन्स आसानी से आप चला सकते हो। एंड नेक्स्ट पॉइंट है the particle size of the material to be reduce can be easily controlled by changing the speed of the rotor, hammer type, uh, shape and size of the screen. Uh, means जो पार्टिकल साइज आपको चाहिए, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग आप या तो हो सकता है कि hammer टाइप चेंज कर दो, या हो, हो सकता है कि आप स्क्रीन उसकी चेंज कर दो, या उसकी स्पीड को एडजस्ट कर सकते हैं, जिसके, जिसके द्वारा आप क्या कर सकते हैं, जो आपका पार्टिकल साइज है जो भी मटेरियल का वो आप इजीली चेंज कर सकते हैं या इजीली कंट्रोल कर सकते हैं जैसा आपको चाहिए। क्लियर है।
अब हम बात करते हैं कुछ हमारे डिसएडवांटेजेस हैं, उनकी हम बात करेंगे hammer Mill के। जाहिर सी बात है जब कोई भी चीज़ होती है उसके एडवांटेज होंगे तो डिसएडवांटेज जाहिर सी बात भी उसके डिसएडवांटेज भी होंगे। क्लियर है? तो उसका डिसएडवांटेज है पहला हमारा hammer mill can not be employed to mill sticky fibrous and hard material. कहने का मतलब है हमारे कोई भी स्टिकी जो चिपचिपे मटेरियल्स होते हैं, ठीक है, जैसे गोंद वगैरह हो गया, वो हम नहीं इसमें वो कर सकते। क्यों? क्योंकि स्टिकी अगर होगा तो हमारा चिप चिपक जाएगा, hammer हमारा रोटेट ही नहीं करेगा। क्लियर है? तो ये इसका डिसएडवांटेज है। दूसरा क्या है, the screens may get clogged, मतलब आप कह सकते हो जो स्क्रीन्स वगैरह होती हैं, अगर हम ऐसे स्टिकी मटेरियल्स टाइप यूज़ करेंगे तो हो सकता है हमारी जो स्क्रीन्स होती है जो नीचे लगी हुई होती है जाली, वो बंद होने के चांसेस रहते हैं, वो बंद हो जाती है। तो ये हमारे डिसएडवांटेज और एडवांटेज थे। तो मैं आशा करता हूँ आप लोगों को यहाँ तक अच्छे से समझ में आया होगा hammer Mill क्या होता है। तो अब हम आगे बात करेंगे Ball Mill की, कि Ball Mill क्या होता है। कोई भी प्रॉब्लम है अगर आपको hammer Mill में या size reduction में, तो आप मुझे कमेंट्स करके आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपको बता सकता हूँ। और जो Notes हैं वो आपको आ, हमारे टेलीग्राम लिंक पर मिल जाएंगे, उसे आप फॉलो करने हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। तो चलिए, तो आपने hammer Mill मैंने आपको अभी पढ़ाया है, hammer Mill क्या होता है वो आप एक बार समझ लें, इसी से रिलेट करता है, कोई ज़्यादा नहीं। Size reduction, size reduction उसमें भी करते हैं, size reduction ball mill में भी करेंगे, ठीक है। दो ही मिल हैं आपके डिप्लोमा में, तो आप दोनों मिल पढ़ के जाइएगा, दोनों इंपॉर्टेंट हैं। और इसके आगे हम साइज सेपरेशन की बात हम करेंगे। तो सबसे पहले ये हमारा लास्ट मिल है size reduction का, तो हम इसे पहले कंप्लीट करते हैं, उसके बाद हम नेक्स्ट लेक्चर में हम उसकी बात करेंगे साइज सेपरेशन की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी आज Ball Mill. तो Ball Mill क्या है, सबसे पहले हम क्या देखते हैं, प्रिंसिपल। तो आप इसमें सबसे पहले कोई भी मिल आए तो उसमें आप क्या याद रखेंगे, सबसे पहले आप हेडिंग याद रखेंगे। उसमें क्या आपको लिखना है, सबसे पहले प्रिंसिपल लिखना है, फिर कंस्ट्रक्शन लिखना है, फिर क्या लिखना है, फिर आपको वर्किंग लिखनी है, ठीक है, जैसे इसमें दिया हुआ है, जैसे मैंने लिखा है वर्किंग लिखना है। फिर आपको क्या लिखना है, उसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज एंड यूजेस आपको लिखने हैं। क्लियर है? तो ये हेडिंग आप बिल्कुल रट के जाइएगा, ये तो आपको कोई भी मिल हुई सब सब में आपको लिखना पड़ेगा, चाहे Size Reduction हुआ चाहे साइज सेपरेशन हुआ, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो प्रिंसिपल क्या है हमारी Ball Mill का? It operates on the principle of impact. जैसे कि आपने अभी पीछे देखा कि हमारा जो hammer था वो भी इम्पैक्ट, उसका प्रिंसिपल क्या था? इम्पैक्ट। इसका क्या है? इम्पैक्ट एंड एट्रिशन। ये दो प्रिंसिपल पे काम करता है, इम्पैक्ट और एट्रिशन पे, between the rapidly moving balls. जो उसमें बॉल्स होती हैं हमारी Ball Mill में, जो मूव करती हैं, तो वो क्या लगाती हैं? इम्पैक्ट भी लगाती हैं और एट्रिशन भी लगाती हैं। इसीलिए हमारा जो प्रिंसिपल क्या हुआ, इसका सिद्धांत क्या है? इम्पैक्ट और एट्रिशन पे काम करता है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट हमारा है कंस्ट्रक्शन। कंस्ट्रक्शन का मतलब ये होता है कि हमारा जो Ball Mill है वो बना कैसे है। क्लियर है? तो फर्स्ट पॉइंट देखते हैं हम कंस्ट्रक्शन का। Ball mill consist of a hollow cylindrical cell rotating about its axis. Axis का मतलब होता है अपनी धुरी पे, ठीक है, मतलब एक्सिस का मतलब होता है धुरी। तो Ball Mill होती है वो एक हॉलो सिलेंडर, मतलब खाली होता है, hollow means hollow cylinder cell होता है, rotating about its own axis या एक्सिस पे रोटेट करता है। जैसे कि मैं डायग्राम में आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है, मैं आपको डायग्राम ये देखिए, तो ये क्या होता है, एक सिलेंड्रिकल सेल होती है, ठीक है, इसके अंदर हमारी, अ, बॉल्स रहती हैं और ये अपनी एक्सिस पे रोटेट करता है। ये देखो यहाँ से अटैच है, ये यहाँ से, ये ऐसे से रोटेट करता है। क्लियर है? नेक्स्ट पॉइंट हम क्या देख, नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, it is partially filled with the walls made up of steel, stainless steel और रबर। जो हमारी ये बॉल्स होती हैं ये स्टील की भी हो सकती हैं, किससे फिल रहती हैं? स्टील की बॉल से फिल रहती हैं। ये बॉल भरी हुई है, ये मटेरियल नहीं, मटेरियल हमारा क्या है, ये छोटा छोटा जो दिख रहा है आपको, ये मटेरियल है हमारा। क्लियर है? और हमारी ये वॉल्स होती हैं इसमें, वो हमारी स्टील की हो सकती हैं या ये हमारी हो सकती हैं रबर की हो सकती हैं। क्लियर है? अब नेक्स्ट पॉइंट हम देखते हैं, inner surface, sorry, inner surface of the cell is lined with absorb, uh, absorption, uh, resistance materials such as manganese, steel or rubber. Clear? <clears throat> Next, length of the mill is approximately equal its diameter. Clear है? जैसा कि आपको डायग्राम में दिख ही रहा है, ठीक है। Next, balls occupy about 30 to 50% of the volume. जी, जो भी इस, इसकी वॉल्यूम होती है हमारी सिलेंडर की, उसका 30 से 50% हमारा क्या, कौन सा हिस्सा घेरता है, हमारी जो बॉल्स होती हैं वो घेरती हैं। क्लियर है? तो इसमें दिया हुआ balls occupy about 30 to 50% of the volume. जो हमारा जितना बड़ा वॉल्यूम होता है, ठीक है, उसका 30 से 50% हिस्सा क्या होता है, वो हमारी बॉल घेर लेती है, जैसा कि आपको डायग्राम में दिख रहा होगा। क्लियर?
डायमीटर ऑफ द बॉल, जो हमारी बॉल होती है उसका डायमीटर कितना होता है, बारह एम एम से एक सौ पच्चीस एम एम होता है। जो हमारी ये एक बॉल दिख रही है इसका जो डायमीटर होता है वो कितने से कितना होता है हमारा, आ, हमारा लगभग बारह एम एम से लेके एक सौ पच्चीस एम एम तक इसका डायमीटर होता है एक बॉल का। क्लियर है। और ये कितना हिस्सा घेरता है, तो इसका हिस्सा घेरता है तीस से लेके हमारा पचास परसेंट तक, ठीक है, टोटल वॉल्यूम का थर्टी से या थर्टी से लेके पचास प्रतिशत। क्लियर है। चलिए अब हम इसकी वर्किंग की बात करते हैं कि वर्किंग ये काम कैसे करता है, चलती कैसे है, ठीक है। तो फर्स्ट पॉइंट है हमारा, at low speeds the ball rotate over each other. अब मैं आपको डायग्राम के थ्रू समझाऊंगा। इसमें तीन स्पीड दी हुई है, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड। पहली क्या है हमारी लो स्पीड। अगर हम किसी भी, अगर हम Ball Mill को एट लो स्पीड पे रोटेट कराएंगे तो क्या होगा, हमारी जो बॉल्स होंगी वो एक दूसरे के ऊपर ही रोटेट करती रहेंगी। जैसे हम इधर को घुमा रहे हैं ये ऐसा, तो हमारी क्या होगी, ये बॉल एक दूसरे के ऊपर ही घूमती रहेंगी, जिससे हमारा क्या होगा, कोई भी इस पर असर नहीं पड़ेगा, Size Reduction होगा ही नहीं। क्लियर है। ये देखो, at low speeds the ball roll over each other and attrition, rubbing action होगा, will be the predominate mode of action, predominate mode of action में चला जाएगा। Clear. Next point, thus the ball mill impact और एट्रिशन और both are responsible for the size reduction. Clear. Impact और एट्रिशन ये दोनों लगेंगे और ये दोनों लगते हैं तभी रिस्पॉन्सिबल होगा हमारा Size Reduction. Size Reduction के लिए ये दोनों चीज़ें रिस्पॉन्सिबल होती हैं हमारी किसमें, Ball Mill में। चलिए नेक्स्ट पॉइंट हम देखते हैं। ये दोनों हमारी, जैसे मैं आपको ये डायग्राम के थ्रू समझा देता हूँ पहले। अगर लो स्पीड आपको समझ में आ गया होगा क्योंकि ये रोल करेंगी, कुछ होगा ही नहीं। हाई स्पीड पे अगर हम कर देंगे, हाई स्पीड पे क्या होगा, जो हमारी बॉल्स होंगी वो हमारी चारों तरफ इस पे चिपक जाएंगी। अगर हम इधर को ये हाई स्पीड पे घुमाएं, खूब तेज़ी से हम घुमाएं, तो हमारा क्या होगा, ये चारों तरफ चिपक जाएंगी, ठीक है। अगर हमारी करेक्ट स्पीड मतलब मीडियम स्पीड पे हम अगर हम इसे रोटेट करें हमारी Ball Mill को, तो क्या होगा, ये ऐसे जाएंगी। देखो अगर हम इधर को रोटेट करते हैं, हमारी मीडियम रोटेट पे, मीडियम स्पीड पे रोटेट कर रही है बॉल, तो ये बॉल यहाँ से ऐसे जाएगी और यहाँ से ये गिरेगी, यहाँ से ऐसे जाएगी, यहाँ से ऐसे गिरेगी, जिससे हमारा क्या होगा, Size Reduction होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं हमारे करेक्ट स्पीड में, ठीक है। हाई स्पीड पे नहीं होगा और लो स्पीड पे भी बहुत ही कम होगा, नहीं होगा, ठीक है। तो ये हमारा Ball Mill है। अब इसके एडवांटेज देखते हैं। एडवांटेज क्या है, It can produce very fine powder, तो it can very produce fine powder, ये बहुत ही महीन पाउडर प्रोड्यूस करता है। Ball mill is use for both wet and dry grinding process, दोनों के लिए यूज़ करते हैं, वेट और ड्राई के लिए। Installation, operation and labour cost is low, इसकी लेबर कॉस्ट और इंस्टॉलेशन और कॉस्ट लो होती है। क्लियर है। और जो हमारे डिसएडवांटेज हैं, हमारे डिसएडवांटेज क्या हैं, तो the ball mill is very noisily machine, ये जब चलती है तो बहुत ही ज़्यादा तेज़ आवाज़ करती है। Ball mill is slow process, ये बहुत ही स्लो प्रोसेस है और टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है। क्लियर है, टाइम ज़्यादा लेती है, जाहिर सी बात है जब स्लो चलेगी तो टाइम ही ज़्यादा लेगी। Clear. Next, soft fibrous material can not be milled by the ball mill. जो हमारा, जैसे मैंने अपनी आपको hammer मिल में बताया था कि जो फाइब्रस मटेरियल होते हैं या स्टिकी मटेरियल्स होते हैं या सॉफ्ट मटेरियल्स होते हैं, ठीक है, उनमें क्या होता है, बॉल मिल हमारी कोई ज़्यादा वो नहीं कर पाती है। तो इसमें ये, ये इसका डिसएडवांटेज है, ठीक है, इसकी एक खराबी है कि ये स्टिकी मटेरियल्स या फाइब्रस मटेरियल या सॉफ्ट मटेरियल जो होते हैं उनमें ये size reduction नहीं कर पाती है, ठीक है। अब हमारे कुछ यूजेस हैं, जैसे पहला है हमारा production of ophthalmic and parenteral products. जो भी हमारे ऑप्थेल्मिक और पेरेंटल प्रोडक्ट्स होते हैं उनकी प्रोडक्शन में हम किसका इस्तेमाल करते हैं, हम हमारी बॉल मिल का इस्तेमाल करते हैं। क्लियर है। नेक्स्ट है ball mill at low speed is use for milling dyes, pigments and insecticides, ठीक है। तो ये हमारे कुछ यूजेस थे और ये जितनी भी हेडिंग मैंने आपको बताई हैं ये आप प्रॉपर तैयार करिए और मैं आपको नोट्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा और नहीं अगर मिलते हैं तो आप लिंक, आपको लिंक मिल जाएगा हमारे टेलीग्राम का, आप उसे फॉलो करिए और ज्वाइन करिए टेलीग्राम हमारा, वहाँ पे आपको नोट्स मिल जाएंगे। और जो भी कोई प्रॉब्लम है आप मुझे टेलीग्राम पे बता सकते हैं और डायरेक्टली भी कमेंट्स करके मुझसे पूछ सकते हैं। चलिए आज के लिए हम इतना ही रखते हैं, हम आगे मिलते हैं साइज सेपरेशन को लेके, उसकी हम बात करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।